कि यहती की स्माट कट समय क्लास में आप सभी का स्वागत है और इक काउंटिंग कि दॉस्ट के बारे में पढ़ रहे थे जो की मैंने कल आपको चिल बारे में बता था की किस्टी को हम कितने भागों में बांडते हैं और प्लस मैने आपको text liability और ITC के भी बारे में मैंने आपको कल की class में मैंने आपको बतर आज की class में जो जानना है वो है आपका registration और liability to register और mandatory registration ये तीन topic आज हम लोगों clear करेंगे ठीक है जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है सबसे पहले registration के बारे में यानि कि वह कौन-कौन से विक्ति हैं जो अपनी GST के पोर्टल पर registration करा सकते हैं और इसका क्या रूल है क्या नियम है वही आज की class में समझना है देखिए सबसे पहले यहां पर registration के बारे में आपर बताया जा रहा है तीन यहां पर टीन के बारे में बताया जा रहा है देखिए कि करा कि टीन टेक्स आइधिफिकेशन नंबर करा की टीन टेक्स आइधिफिकेशन नंबर एसाइन किया जाता था ठीक उसी परकार GST में रिस्टेशन होने के बाद बिजनस को GST इन यहने की good service एक्स आइधिकेशन नंबर एसाइन होता इसके पहले भी टेक्स लगता था कि इसके पहले भी टेक्स अनुवों को देना होता तो जी स्थे पहले बैठ लगता थी बैठ बैट भी एडे टेक्स एक प्रकार के बैड लगते थी COप जो उससमय इस समय तो जी संपर हो रहा है न उस समय 120 वांड tumor लेकिन यहां पे जो टीन नंबर होता था जिसको टेक्स नंबर होते हैं तो पहले वो सिर्द किया जाता था पहले उसको लगा जाता है लेकिन उसके बार जब पर हम сट कर आने लगे तो हमको ऑने लगा जो कर रहा है नंबर होता था और यहां GST आया नंबर 15 डिजिट का होता है कितना डिजिट का होता है 15 डिजिट का होता है मतलब पहले ही बता रहा है कि पहले जो है टेक्स आइडिफिकिशन नंबर होता था लेकिन जब GST की प्रवाई स्टार्ट हुआ यानि कि यह 17 जुलाई कौन सा एक जुलाई 2017 जब इंडिया में GST लाया गया तो उस समय GST नंबर प्रवाइड होता था और GST नंबर टोटल 15 डिजिट का होता था कि इसका इसका इस्ट्रुट निमनलिखीत होता है यानि कि यह जो GST नंबर है यह पैन नंबर पर आधारीत होता है इस पर होता है जैसे कि पे नंबर कितने अंग का होता है जो हमारा पेन नंबर होता है को दस अंग का होता है जिसमें कुछ नंबर भी होता है और कुछ लेटर भी होता है कुछ नंबर भी होता है कुछ अलफाबेटिकल भी होता है तो हम कैसे पहचाम करेंगे कि हमारी GST नंबर अगर आपको दे दिया जाए तो आपका मतलब GST नं इसरे पास से uticoot लिखा वह और इसके पास से ब्लैंक लिखा हुआ है और जेक सम लिखा अब आप करेंए जिसे की आपका जो जीरेंट का से यह नंबर होता है जो स्टार्टिंग का जोạtर होता है उसको उसको हम state code के नाम से जानते हैं किस नाम से state code के नाम से अब हर एक state का जो code होता है वो विल्कुल क्या होता है अलग अलग होता है जैसे अपने state का जो दो लेटर आपको मिला इसका मैंने क्या नाम दिया state code नाम दिया अब यहां से देखिए स्टार्टिंग का पांच मतला मैं स्टार्टिंग के दो लेटर को छोड़ करके और यहां से जो पांच नंबर सुरुवात का दिया है यह नंबर नहीं है यह आपका अलफाबेटिकल में दिया हुआ जैसे हम यहां पर mention कर दे रहे हैं जैसे कि मैंने यहां पर टाइप कर दिया जीरो नाइन जीरो नाइन और यहां पर ए इसके जगा पर बी एम एपी एम पी और यहां पर हो जाएगा भी समझ में आ रहा है ना आप इसके बाद से बारह एकत्तिस फारह एकत्तिस और जो एकस दिया इसके जगा पर मैंने यम दे लिए यम वन जेड और बी यही आपका जीएश्टी नंबर होता है अब इसमें देखिए जो 09 स्टार्टिंग का है न इसको हम स्टेड कोड बोलते हैं क्या बोलते हैं स्टेड कोड बोलते हैं और यहां सले करके यहां तक जो आपका दिया हुआ है इसको हम पेन नंबर बोलते हैं तो पेन नंबर जो होता है स्टार्टिंग का पांच लेटर एब आपका Virgin होता है और लेटर आपका नंबर होता है और आपका एंड और ये हमारा जो डिजिट सबकुंपर है तो आपने लिखांद एक इन लिखर्ण शेडियर कि रिष्णा और तो जब GST नमबर प्रोवाइड होता है तो यह आपको समझ म्याना चाहिए कि GST नमबर में क्या क्या जूड़ा हुआ कोई दिकत अगर आप पूरे स्टेट का भी जानना चाहते हैं तो आपके लिए मैं सिंपल तरीका आपको बता रहा हूं कि कैसे आप जाज कर पाएंगे अलग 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 जो है इस्टेट का GST नमबर क्या होता है देखिए बस आप यहां पे Google Chrome पे आप आईएगा और यहां पे आप सर्च करिएगा इंडिया कंट्री अलिए कंत्री जेसी कोट जैसे ही आप अपने इंडिया कंट्री कंतरक्त जितने भी इस्टेट आते होंगे वह पूरे इस्टेट का जो है आको शानी तरीके से यहां पर मिल जाएगा कि JST मतलब नंबर क्या है हर इस्टेट का GDP क्या है यहां cities कोड यहां से पूरा डिटेल आपको मिल जाएगा, यहां से आप असानी तरीके से जांच कर सकते हैं, रुखे इसको हम डिलीर कर देते हैं, यहां से पूरे इस्टेट का मिल जाएगा, आपको देखे, किस इस्टेट का आपको जांच करना है, यह पूरे आपको इस्टेट का मिल जाएगा, यहां पर क्या लिखा है इस्टेट नेम लिखा है और इस्टेट कोड लिखा हुआ है जैसे कि जम्मु एंड का समिर का 01 से इस्टार्ट होता है हिमांचल परदेश का 02 से पंजाब का 03 से चंडीगड का 04 से उत्राखंड हरियाडा देलही राजस्थान उत्रदेश 09 दिया है बि कोई ऐसा विक्ति है जो अपना जैसे के पोर्टल करवाया है तो उसका जब जेश्य नंबर मिलेगा तो उसका स्टेट कोड कहां से स्टार्ट होगा 09 से ही स्टार्ट हो और बाकि 09 यानकि स्टार्टिंग का दो लेटर छोड़ करके और बीच का जो 10 मिलेगा उसका पेन को दिक्कत किसी को अब चली आगला जो नापले कर लिमीट होता क्या एक कि इसके बारे में दिया है करा कि ऐसे अधिविजनस को निटिधारी ते लिग्रेंट यूभार की लिमियंट को कि ऐसे बिजनास जो निर्धारी तेनुवल एग्रिगेट टर्नोबर की लिमिट को पार कर लेते हैं उन्हें अपना रेजिटेशन जीस्टी में कराना होता है इसमें एक सब्दाया है टर्नोबर क्या कोई टर्नोबर के बारे मताएगा टर्नोबर का मतलब होता है एक अप्रेल से लेकर के और 31 मार्च तक आपने अपने बिजनस में क्या क्या पूड़क्ट को आपने सेल किया कितने रुपे का आपने सेल किया उसी को हम टर्नोबर बोलते हैं तो यहां पर बताया जा रहा है कि कोई ऐसा बिजनसमेन है जो अपने एक मतलब फाइंसियल एर में आपने लिमिट को जैसे की इन्वल टर्नोबर को पार कर लेता है तो उन्हें अपना रेजिट्रेशन जीस्टी में कराना होता है और एन्वल एग्रिगेट टर्नोबर के अ एक सेबल का मतलब तक एक सेबल एसा बुड़ या सर वीज जिसको सेल करते से में एक सेल करते से यह सेबल एक सेबल पर गुट तो थीजिट्रेशन फीडिशन एक सेबल के अटमेल फूल सकते हैं और एक्सपोर्ट और इंपोर्ट आपने सुना हो गां। आयात और निरयात… तो इसमें एक्सपोर्ट की बात हो रही है. मतलब आयात जो अपनी बजनस में हो रहा इसको सामिल किया है. और करहा है कि default Kern कारण by के यहां Lab का लिमिट होती है, वो निमन लिखेट होती एक्सपोर्ट सप्लाई वाले को भी सामिल किया गया है मतलब इसमें ओभी विजनस में रिस्टेशन अपना कराव सकता है जो ऐसे गूर्स को सेल करता है जिसके जिस्टी लेता है उसको अम टेक्सेबल बोल सकते हैं और वह विक्ती भी अपना जेस्टी के पोटल पर रिटिश है जो माल किसी दूसरे जगह पे बेशता है आयात करता है उस व्यक्ति को भी जरूरी की ज़स्टी के पोटल कर Fiona करवाए तो इसके लिए यहां पे दिया हुआ है कि कि से स्टेड के लिए और क्या-क्या मतलब यहां पे दिया हुआ है मैंडेटी क्या है तो जैसे कि कि यहां पर दीया हुआ कि यहांपर आपका रीजन दिया हुआ है और जो मतला का लिएन परदेश को सामिल खिए असम को सामिल किया गया है मडिपूरम को सामिल किया गया है मेघाला है मेजोरम है नागा लेंड है सिक्की महत्री पूरा है और हीमानचन परदेश है इन सभी परदेशों के लिए कंडिसन दिया गया है कि आपका टर्णोबर कितने लाग का होना चाहिए 20 लाग रुपे का होना मतलब अगर आप जो है इन सारे स्टेट में जैसे यहां पर जो भी स्पेशल काटिगरी में दिया हुआ है अगर इस स्टेट के अंदर कर आपका बिजनस है और आपना जो एनुवल टू तर्नोबर है वो 20 लाग रुपे तक का है तो गौर्मेंट यह कहता है कि आपको चेस्ट करें मतलब उससे नहीं 20 लाग ज्यादा सेल करें उससे मतलब नहीं है लेकिन आपके लिए मैंडेटरी है कि अगर आपके बिजनस में अगर इनुवल टर्नोबर अगर आपका 20 लाग हो जाता है तो आपको जीस्टी के पोर्टल करेश्टेशन कराना हो कोई दिक्कत अब चल सब्सक्राइब को अब यहार वो गया उपर आप इतना समझेये कि इसमें सब्सक्राइब करके सेषा पीजिनस किसी भी श्याट करते हैं तो आपके लिए गुवर्मेंट कितना निरदारित किया है अब ऐसे भी कोशन बनती है कि सर इन राजियों में कम क्यों है और इन राजियों में ज्यादा क्यों तो जैसे एक सिंपली आप उत्तरप्रदिस का इस्ट्रक्चर आप समझें अब उत्तरप्रदिस वी आजाएगा विहार विया जो इस्टेशल काटीगरी में समयलित महीं हैं तो ऐसे इस्टेट है जिनकी टर्नोबर चालेस लाग रुपया इसमें कम इसलिए है है शांट जाते हैं यहां फिर्माइन की इस में बहुत जादे जाएं पर प्रोब्ल्म होती है यहां फिर मान के इसमें जो है बहुत सब्सक्राइब होते हैं तो जैसे कि लिए यह से किया गया है जैसे कि आप उतना कमाएगा है नहीं चार्विस लाग रुपिया तो गवर्मेंट को टेक्स देगा लिए आपको बीस लाग रुपे तक है तो आपको जेस्टी में इस स्टेट में बहुत सारे प्रब्लम क्रियेट होने के वज़ा से गर्वर्मिंट काईगा कि तब आने दीजी आप भी रिश्चेशन कराना है लेकिन आपके लिए लांटमेंट कितना किया गया है 20 ला किया गया है प्रदेशों में जो है आप दाएं आते रहते इसके वज़ा से गवर्मेंट इसको 20 लाग रुप्य और बाकी सी श्टेट को छोड़ करके बाकी इंडिया पंट्री के अंदर जितने भी स्टेट आते हैं उनकी आर्थी किसिती मजबूत है वो हर तरीके से सक्षा में उनका 40 लाग इसलिए दिया गया है क्योंकि इन चेत्रों में इन प्रदेशों में इस तरीके कोई प्राब्लम क्रियेट नहीं होते हैं तो गवर्मेंट यह कहता है कि आपके लिए 40 लाग मेंडेट्री किया गया है तो जैसे यहां पे एक छोटा से एक्जांपल में आपको देना चाहूं मान कि चलेकी क्लास में पढ़ने वाले बच्चों की संख्या अगर देखा जा तो दस बच्चे उसमें से कोई दू बच्चा ऐसा क्या राए कि सर आप सभी लोगों से तो 15 रुपे आप इंस्रॉल्म को देखते हुए उनको पढ़ाई में प्रावलम करेटना हो उनसे भी फीस लिया जाए उनकी इंस्रॉल्मेंट हम छोटा कर लेते हैं तो वह भी अपना पढ़ाई कर लेते हैं और बाकी बच्चे भी अपना 1500 देकर के पढ़ाई कर लेते हैं लेकिन इंकम तो उससे भी लेकिन एक थोड़ा सा उसके लिए क्या हो गया राहत हुए से मुसी तरीके से मारी जीस्टी के साथ भी असाइट है क्लियर हुआ अब चलिए अब एक कोशन और आता है कि यह क्या कोई ऐसा भी विखती है जो बीस लाग या चालिस लाग के अंतरगत नहीं आता होगा क्या तो उसको भी रिस्टेशन करवाना होगा इसके लिए मेंडेटरी रिस्टेशन का कालम आपका दिया हुगा अब कौन-कौन ऐसे बिखती हैं जो बीस लाग और चालिस लाग के अंतरगत नहीं आते हैं और फिर भी वह अपना व्यापार करते हैं तो कौन-कौन ऐसा बिखती है जिनके लिए अनिवार कर दिया गया कि आपको जेस्टी ये पोटल कर रिस्टेशन कराना होगा तो इनके लिए इतना पॉइंट दिया गया है देखे मैं बता रहा है इनके लिए इतना पॉइंट आपका दिया हुगा क्या लिखा हुआ है मैंडेटरी रजी स्टेशन इन तो कोई बता रहा है यह रिश्टेशन अनिवार हैं कि इसके लिए इन सभी वेगतिव की लिए लेकिन क्या तो समझें कर रहा हैं कि उस बिजनस को लिए रूप से स्टेशन कराना होगा जो निम लिखी द कि अंतरगत अगर इसके अंतरगत आपका बिसनस आता हैं तो यह mandatory है, यह अनिवार है कि आपको GST में registration कराना होगा, अब पहला condition क्या लिखा है, देखिए, करा कि अगर कोई person business interstate taxable करता है, interstate taxable supply करता है, तो उसे अनिवार है रूप से registration कराना होगा, भले ही उसकी annual aggregator number की limit कम क्यों नहीं, भले ही इन 20 लाग और 40 लाग से कम क्यों नह है, जो अपने state के बाहर sale कर रहा, और उस पर भी GST लगा हुआ है, तो उन बेक्ती के लिए जरूरी है कि वो अपना GST के बोटल पर registration कराएगा, अब second point क्या लिखा है, करा कि अगर कोई casual या non-resident taxable person है, तो उसे भी अनिवार है रूप से registration कराना होगा, भले ही उसकी annual aggregate turnover की limit income क्यों है, कोई ऐसा बेक्ती है, जो पर प्रवासी, जैसे यहां पर लिखा भी है, करा कि अगर कोई casual non-resident का मतलब यह होता है, कि जैसे कोई प्रवासी बेक्ती है, जो अपने आहां का रहाने वाला नहीं है, और casual side सो अपना कोई business करता है, तो उसको भी अपने GST के पोटल restriction कराना होगा, भले से उसकी annual turnover 20 लाग या 40 लाग हो या नहीं, अब तीसरा point क्या कह रहा है, तो तीसरा कह रहा है, कि जो business reverse charge mechanics है, यानि कि RCM के अंदर का tax pay करते हैं, टेक्स पे करने के लिए liable हो, उसे भी अनिमारेटूस registration कराना होगा, अब इसमें एक सब्दाती है, RCM, RCM क्या होता है, तो RCM का पूरा नाम क्या लिखा है, reverse charge mechanics, ये GST के just opposite होता है, ये GST के just क्या होता है, फुल्टा होता है, जैसे, मान के चलिए, एक कोई ऐसा business man है, जिन आएसे बूर्स को सेल करते हैं, जो नहीं आप इतना समझें, जैसे दो business man है, एक मान के चलिए, जिनका नाम मैंने आप दे दिया, कि इनका नाम है Mohan, क्या नाम है? Mohan, एक businessman, जिनका नाम है Mohan, और इन्हों ने अपना GST के portal registration कराया, और इसके बास से, एक कोई ऐसा business man है, जि जो GST के portal registration नहीं करा है, दोनों समझेंगा, ये जैसे Mohan ऐसे business man है, जो GST के portal registration करवाए, तो ये ऐसा गूर्स या service बेचेंगे, जिस पर क्या करना होगा, उनको tax लेना होगा, बेच सकते हैं ना, क्योंकि उन्होंने GST के portal registration कराया, और ये है सोहन, तो इन्होंने अपने GST के portal registration नहीं कराया, तो देखिए, इनको हम बोलेंगे registered person, और इनको हम बोलेंगे unregistered person, बोल सकते हैं, क्योंकि इन्होंने GST में registration करा चुका है, तो इसको हम registered person के नाम से बोल सकते हैं, और इन्होंने GST में registration नहीं कराया है, तो इनको हम unregistered बोल सकते हैं, तो अब देखिए, अगर ये मोहन जो है, अगर सोहन से किसी पोड़क्ट वो खरीदते हैं, तो गवर्मेंट को क्या ये टेक्स देंगे? नहीं देंगे, क्यों? क्योंकि इन्होंने GST में रिष्टेशन नहीं कराएं, ध्यान से समझेगा? अगर ये मोहन जो है, सोहन से किसी गूर्स को अगर ये सेल करते हैं, किसी गूर्स को पर्चेस करते हैं, तो ये क्या, जो ये सोहन होंगे, ये GST बरने का काम करेंगे, नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि इन्होंने GST के पोटल प्रेस्टेशन नहीं कराया है, तो गौर्मेंट य ईंको हमको कुछ लेना देना नहीं है क्योंकिぎest Caitlin नहीं है नहीं करा है तो गवर्मेंट यह कहता है कि आप अगला क्या पॉइंट दिया है अगला पॉइंट कि अगर कोई एजन्ट किसी टेक्सेबल परसन के अधार पे गूट से सर्विस अप्लाई करता है तो उसे अनेवारे रुप से रिश्टेशन कराना होगा आप इसमें समझना है कि जैसे कि कौन सा है एजन्ट किसी टेक्सेबल परसन के अधार पे जैसे कोई ऐसा आपने देखा होगा कोई बिजनस में आजाते हैं चलिए मैं आपको बिजनस को बढ़ावा देना चाहता हूं आपके बिजनस को आगे लेके जाना चाहता हूं चलिए हम आपको सपोर्ट करेंगी ऐसा होता है ना जैसे कोई बिजनस नहीं चलता है तो उस बिजनस में क्या करते हैं कि जैसे कि मान के चले हम किसी को जोड़ लेते हैं कोई एजन्ट हमारे बिजनस में आ जाता है और उसक के माधियन से बेच रहा है तो उसके लिए जरूरी है कि GST के पोटल पर उसको रिष्टेशन कराना होगा यहां पर वही पॉइंट के बारे मताया जा रहा है कि टेक्सेबल परसन के अधार पर अगर कोई एजेंट किसी टेक्सेबल परसन के अधार पर मतलब कोई ऐसा अब चलिए इसके बाद से क्या दिया है जो इनपूर्ट जो इनपूर्ट सर्विस डिस्टिब्यूटर का बिजनस करते हैं उसको भी GST के पोटल के रिष्टेशन कराना होगा जैसे कि आपने दिखा होगा एक छूटा सा कोई केविन फुल जाता है और वहां बिजनस का माल आपना पूरा का पूरा हैंडल कर नव कर रहा है जो इस तरीके से कर बिजनस सपना किये हैं विजनस में उनको भी कई है कि आपको वी GST में रिष्टेशन कराना होगा अब चलिए अब इसके बास यहां पे दिया है जो बिजनस e-commerce प्लेट फार्मर पर अपना ब्यापार करते हैं और e-commerce आपरेटर हैं उसे भी अनिवारे रूप से दिस्टिशन कराना होगा उसकी भी अनुवाल एग्रिगेट टर्नोबर की लिमिट कम क्यों नग जैसे कि आपन सब्सक्राइब आफ यह सिर्च करते हैं वह अपने यांकी कंपनी है वह अपने के कंपनी नहीं लेकिन फिर भी अपनी चांटी में अकर के ब्यापारी स्टुआ आ है जो आपसानी है उन कंपनियों के लिए भी गवर्मेंट कहता है कि अकर इस तरीके से आप तो आपको करवाई होती है अब चलिए लाश्ट यहां पर दिया है भारत से बाहर की कोई ऐसी कंपणी जो अनेवारे रुप से जी स्टीम रिश्रिशन कराना होगा अब यह पॉइंट क्या कहता है अब देखिए परहा कि भारत से बाहर की कंपणी जो ऑन्लाइन इन्फार्मेशन और डाटा एक्सेस की सर्विस भारत को भारत के भीतर किसी अन्रिश्रिशन को देते हैं जैसे हम क्या हम 15 जी इस पानेगे लिए जैस्टी के पोटल पर रिश्रिशन कराया होते हैं हम तो अन्रिश्रड हुए कि नहीं हुए लेकिन ये सारी कंपनिया जैसे कि आप वन ड्राइब बनाई है माइक्रोसाफ्ट वन ड्राइब बनाई है उसमें भी आप अपना डेटा सीक्योर करके रखते हैं अगर आप जिमल बनाते हैं तो उसमें वी आप अंदर जिवी डेटा प्यटा होता है वो अपने बहुता है वो अपनी है अपने भारत का नहीं है लेकिन फिर भी कंपनी अगर इस तरीके से बिजनास कर रही है तो कंपनी के लिए ग्ववर्मेंट कहता है कि आपको भी जेश्टी में रिश्टेशन कराना होगा वले ही आपकी एन्वाल एग्रिगेट अबर की लिमिट क्यों ना हो गुवर्मेंट को देता होगा और किसको देगा सब पढ़ा हैं अगर भारस से बाहर कि तो माल चलिक इसको तो सेंट्र गवर्मेंटी तो निर्वार करेगा सेंट्र गवर्मेंटी इसका चार्ज लेगा अब चलिए एक लास्ट आपका दिया हुआ है यहां पे हम समझते हैं एक टीडियस के बारे में दिया हुआ देखिए ल प्रकार का टेक्स होता है जासे इस प्रकार तो जो टीडियस अपना डिडिक्ट करते हैं तो बरने का काम करते हैं कराया कि उन्हें करते हैं तो से आज के लिए इतना ही से सब्सक्राइब के बारे में पढ़ा जाएं कि अग्युक्त